Hi students, welcome to GATE Academy. कैसे हैं आप लोग? ट्रांसमिशन लाइन हम लोग का खत्म हो चुका है, अब उस पर प्रैक्टिस करना बाकी है, है ना। तो आज तो ऐसे हम बुकलेट का क्वेश्चन कर रहे हैं, अदरवाइज आप लोग क्या करिएगा ना, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करिएगा। गेट में जितना आया हुआ है, आई ई एस का ऑब्जेक्टिव है ना, उसके मेंस का क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल में पावर सिस्टम का, करेक्ट है। फिर बुक का अनसॉल्व क्वेश्चन भी, सॉल्व क्वेश्चन भी, जितना भी क्वेश्चन करेंगे ना उतना ही अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, है ना। तो चलो अभी तो बुकलेट का क्वेश्चन हम स्टार्ट करें। कुछ क्वेश्चन, एक आध क्वेश्चन जो है ना हम बुकलेट के एक्स्ट्रा भी करेंगे, जो भी अच्छा क्वेश्चन हमको लगेगा ना, तो एक दो क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं इसमें। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग बुकलेट का क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें यह है, a single phase transmission line of impedance J zero point eight ohm supplies a resistive load of 500 ampere at 300 volt. Okay, देखो ऐसा है ये, तो सेंडिंग एंड पावर फैक्टर हम लोगों से पूछ रहा था। ये रेसिस्टिव लोड है, है कि नहीं, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, 300 वोल्ट है ना, और इसमें जो करंट आ रहा था वो कितना आ रहा है, 500 एम्पियर का करंट आ रहा है इसमें, करेक्ट है। अब ये है जी जे 0.8 ओम है ना, तो ये वी एस हम लोगों को क्या कह रहा है कि सेंडिंग एंड पावर फैक्टर आप निकालो, सेंडिंग एंड पावर फैक्टर निकालो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, गेट का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है ये। तो देखें आप यहाँ पे, तो सेंडिंग एंड पावर फैक्टर कहने का मतलब क्या, वी एस और आई एस आ गया तो उन दोनों के बीच का जो एंगल होगा वही सेंडिंग एंड पावर फैक्टर हो जाएगा। तो अगर आप केवीएल लगाएं तो V S minus I S into J zero point eight is equal to three hundred होना चाहिए, है कि नहीं। तो इतना हो गया, मतलब V S is equal to three hundred, reference है 300 मतलब 300 angle zero, J zero point eight into I S का वैल्यू यहां पे कितना है, 500, ठीक है। और क्योंकि यूनिटी पावर फैक्टर पे है तो इसलिए 500 एंगल जीरो ही लिखेंगे हम लोग, है ना, क्योंकि यूनिटी किसी और पावर फैक्टर पे होता तो उस एंगल के साथ हम लोग लिखते हैं। तो ये कितना रहेगा, 300 angle zero degree plus J 400, this is V S, correct है। तो देखिए आप वी एस में यहाँ पे 300 है और जे 400, तो ये यहाँ पे 400 है ना, तो रिजल्टेंट यहाँ पे कितना रहेगा, ये वी एस रहेगा रिजल्टेंट, है ना। तो ये वी एस अब यहाँ पे कितना होना चाहिए, अब V S this is V R है ना, ये वी आर था ना, ये वी आर था 300 वी आर. तो वी एस अब यहाँ पे कितना रहेगा, वी एस इन दोनों का वेक्टोरियल एडिशन तो 500 है कि नहीं। अब देखो ये 300 है यहाँ पे, जैसे 300 है और ये वी आर है, है कि नहीं, तो करंट का भी डायरेक्शन वी आर के डायरेक्शन में ही रहेगा ना, क्योंकि रेसिस्टिव लोड है, ये रेसिस्टिव लोड है। तो जो आई आर है यहाँ पे, जो आई आर है यहाँ पे, यही तो आई एस के बराबर होगा, क्योंकि एक ही लाइन है यहाँ पे, I R is equal to I S के बराबर होगा। तो वी एस यहाँ पे है और आई एस यहाँ पे है ना, I R is equal to I S. तो मतलब करंट तो लैग ही कर रहा है, है कि नहीं? यहाँ पे अगर आप देखें तो करंट तो यहाँ पे लैग ही कर रहा है। तो अब जो ये करंट लैग कर रहा है तो इसका वैल्यू आपको निकालना है कितना, कितने से लैग करेगा। तो ये कितना सिंपल क्वेश्चन है, आप देख लो आप, तो ये कैलकुलेट कर लेना कि कितने से लैग करेगा ये, है ना। हमको लगता है कि 0.8 या 0.6 से लैग करेगा। तो एक सिंपल सा ये क्वेश्चन था, ठीक है। इनफैक्ट 0.6 से लैग करेगा ना, तो कॉस फाई यहाँ पे अगर कितना देखें, अगर कॉस फाई यहाँ पे देखें तो 300 डिवाइडेड बाय 500 इज 0.6, और क्योंकि क्लॉक वाइज ये I S का डायरेक्शन इधर है तो इसलिए ये लैग करेगा। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा, है ना। अगर ये सपोज करो अगर ये समझ में ना आए तो कोई बात नहीं, आप मेरे से कमेंट में पूछना, हम आपको बता देंगे। ये सिंपल सा चीज़ है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है ये, है ना। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं। क्वेश्चन हम लोगों को एक एक क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी डेवलप करना है, तो इसलिए क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत जरूरी है। ये है for a 500 frequency excitation a 50 kilometre long power line will be modelled as, ठीक है। देखो 500 हर्ट्ज है, यहां पे हम बता दे रहे हैं आपको 500 हर्ट्ज है। फ्रीक्वेंसी तो यहां पे बहुत ही ज्यादा है ना, फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है, तो यहां पे टाइम पीरियड बहुत ही कम होगा। बेसिकली आपको ये पता है कि F इंटू एल अगर 4000 से 10,000 किलोमीटर हर्ट्ज, 10,000 किलोमीटर हर्ट्ज के बीच में रहेगा तो ये ट्रांसमिशन मीडियम होगा। और अगर F into L greater than 10,000 kilometre hertz हो गया तो इसका मतलब ये लाइन क्या हो जाएगा, ये लॉन्ग लाइन हो जाएगा, ये आपको पता है बहुत अच्छे से। तो F इंटू एल यहाँ पे करेंगे तो ये कितना रहेगा, 500 हर्ट्ज है और 50 है, तो ये मतलब कितना रहेगा, 500 हर्ट्ज इंटू 50, तो F इंटू एल कितना रहेगा, 25 पे थ्री, 25,000 हो गया ना ये, तो ग्रेटर देन 10,000 है, तो ये कैसा बिहेव करेगा, लॉन्ग लाइन की जैसा बिहेव करेगा। बेसिकली ऐसा क्या होता है, ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में हम आपको बताए हुए हैं, किसी भी लाइन को आप शॉर्ट या मीडियम के तरफ, अ, मतलब मॉडल कैसे कर सकते हैं, जब जो ट्रांजिएंट टाइम रहता था ना, अगर वो, अ, टाइम पीरियड से बहुत ही कम रहे तो आप उसको लॉन्ग मतलब शॉर्ट या मीडियम लॉन्ग की तरह उसको ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लो ट्रांजिएंट टाइम अगर मान लो इससे बहुत ही कम रहे तो इसका मतलब इसको शॉर्ट या मीडियम लॉन्ग मतलब मीडियम लाइन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन अगर टी अप्रोक्सीमेटली कंपेरेबल रहे टाइम पीरियड से, ठीक है, टी अगर कंपेरेबल रहे टाइम पीरियड से तो वो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के जैसा बिहेव करता है। जैसे कि हम लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में आपको बताए हुए थे कि जो टाइम था 10 मिली सेकेंड था सोर्स से लोड तक पहुंचने में और टाइम पीरियड था 20 मिली सेकेंड, तो वो तो कंपेरेबल था ना, तो वो क्या था, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन है ना। तो ये चीज हम आपको बताए हुए हैं। तो इस केस में देखो, और दूसरे तरीके से भी अगर हम बता दें आपको, तो 500 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है तो इसका मतलब टाइम पीरियड तो बहुत कम होगा। तो टाइम पीरियड जब बहुत ही कम होगा तो जो ट्रेवलिंग जो टाइम होगा, जो ट्रांजिएंट टाइम होगा, वो टाइम पीरियड के कंपेरेबल हो जाएगा, टाइम पीरियड के कंपेरेबल हो जाएगा, ठीक है। तो टाइम पीरियड के कंपेरेबल हो जाएगा। तो ये कैसा बिहेव करेगा, ये बिहेव करेगा लॉन्ग लाइन के जैसे। ये एडिशनल कॉन्सेप्ट हम आपको बताएंगे, ये EMFT से आता है, ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में हम आपको बता चुके हैं। तो हो सकता है कि कुछ लोगों को इसमें डाउट हो, नहीं समझ में आया हो, तो उसको हम एक सजेस्ट करेंगे कि आप जो है ना, आप थोड़ा लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन का जो मेरा लेक्चर है वो जरा सा देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देखो, ये सब तो सबको याद है ना, थोड़ा सा डिफरेंस आपको पता है ना, टॉप करने के लिए, आपको अच्छा रैंक लाने के लिए तो डिफरेंस तो आपको आना ही चाहिए, डिफरेंस तो क्रिएट होना ही चाहिए, है कि नहीं। तो यही सब डिफरेंस क्रिएट करता है, ठीक है। तो अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि a 220 kilo volt, a 220 kilo volt 20 kilometre long three phase transmission line has the following A B C D constant, A equal to D equal to इतना है, बी इक्वल टू इतना, सी इक्वल टू, ये पढ़ लेना आप लोग। The charging current is, the charging current is, हम आपको ये बता चुके हैं, V S is equal to A V R plus B I R and I S is equal to C V R plus D I R, है कि नहीं। तो देखो एट नो लोड अगर सपोज करो ये हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन है, सपोज करिए ये ट्रांसमिशन लाइन है, कोई इस टाइप का कैपेसिटर है ऐसा, या यहाँ पे भी कैपेसिटर कैसा भी, ये ट्रांसमिशन लाइन है सपोज करो। जब नो लोड पे रहेगा, जब सर्किट नो लोड पे रहेगा, जब सर्किट नो लोड पे रहेगा, अगर I R equal equal to zero अगर हम लोग करें तो ये जो करंट रहेगा I S, यही तो आई सी के बराबर रहेगा ना, क्योंकि ये करंट ही तो कैपेसिटर में जाएगा ना, तो जो कैपेसिटर में जो करंट जाता है वही चार्जिंग करंट होता है, है कि नहीं। तो नो लोड पे अगर I R is equal to हम लोग जीरो करें तो I S is equal to कितना रहेगा, सी वी आर, यही चार्जिंग करंट हो गया, है कि नहीं, सी वी आर यही चार्जिंग करंट हो गया, ठीक है। तो अब पर फेज हमको चाहिए ना चार्जिंग करंट पर फेज, तो इसका मतलब इसको हम कैसे कर सकते हैं, सी का वैल्यू यहाँ पे कितना है 0.5 point five into ten to the power minus four, तो 0.5 into ten to the power minus four, zero point five into ten to the power minus four into V R two two twenty kilo volt, correct है, तो two twenty divided by root three है कि नहीं, किलो वोल्ट है तो ten to the power three भी हो जाएगा, तो into ten to the power three, तो ये आ जाएगा चार्जिंग करंट। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आना चाहिए, zero point five, one by two आ गया तो इलेवन आ गया, तो इलेवन बाय रूट थ्री आ जाना चाहिए, है ना, इलेवन बाय रूट थ्री आ जाना चाहिए, इलेवन बाय रूट थ्री आ जाना, हाँ ए ऑप्शन है, है ना। देख रहे हो सिंपल है ये, ये सब चीज बस आपको याद रखना है। देखो हम थोड़ा सा स्पीड इसलिए मेंटेन कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन ये सब तो पढ़, पढ़ ही चुके हो ना, तो क्वेश्चन आप ऐसा है कि आप पॉज करके भी आप अपना खुद से भी क्वेश्चन कर सकते हो, है ना, अदरवाइज जिसको देखना है तो जल्दी जल्दी देख ले। तो यही सब चीज है, यही सब क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखते हैं इसमें, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे में बुकलेट में, गेट वेट का ही क्वेश्चन है ये सब, है ना, ध्यान से देखिएगा आप लोग।
देखो इस क्वेश्चन मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन है ये, है ना, एमएसक्यू क्वेश्चन है ये। A transmission line has A B C D, A equal to 0.5 angle 0 degree, ये इसको चलो हम ऐसे लिखते हैं, यहाँ पे लिख ही ले रहे हैं हम लोग। तो A equal to 0.5 angle 0 degree, 0.5 angle 0 degree और यही डी के बराबर है, ओके। फिर उसके बाद क्या है, B equal to 100 angle 90 degree, B is equal to 100 angle 90 degree, ohm, ohm ही होगा, ठीक है। And C is equal to 0.25 angle, C is equal to 0.25 into ten to the power minus six, zero point two five into ten to the power minus six angle 90 degree, है ना, यही है, करेक्ट है, यही है। फिर उसके बाद है V S is equal to क्या है, 200 kilo volt, V S is equal to 200 kilo volt, ये थोड़ा आसान क्वेश्चन है, V S is equal to 200 kilo volt, ठीक है। तो अब देखिए इसमें पूछ क्या रहा हम लोगों से, इसमें पूछ क्या रहा है वो हम लोग देख रहे हैं। मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन है तो अच्छा ही होगा कुछ कुछ। We are at no load, ठीक है, पूछ रहा है we are at no load. उसके बाद पूछ रहा है shunt reactor for compensating Ferranti effect is 200 ohm, V R at no load और चार्जिंग करंट इतना दिया हुआ है ना। तो देखो इस क्वेश्चन को तो यहां पे भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, है कि नहीं। We are at no load तो आपको पता है कि V S is equal to A V R plus B I R and I S is equal to C V R plus D I R, इतना आप जानते हैं। तो V R at no load is equal to 400 kilo volt बोल रहा है ना। तो एट नो लोड अगर हम लोग देखें, एट नो लोड कहने का मतलब क्या है, I R is equal to zero है। नो लोड कहने का मतलब I R is equal to zero है। तो जब I R is equal to zero है तो V R at no load यहाँ पे कितना रहेगा, वी एस बाय ए। और वी एस क्वेश्चन में कितना दिया हुआ था, वी, वी एस क्वेश्चन में कितना दिया हुआ था, 200 किलो वोल्ट, ठीक है, 200 किलो वोल्ट। तो 200 kilo volt divided by A का वैल्यू कितना था, ए का वैल्यू था 0.5, ए का वैल्यू था 0.5, 0.5, तो इसका मतलब 400 किलो वोल्ट हो गया है ना। एमएसक्यू में जो आएगा ना इसी सब टाइप का क्वेश्चन आएगा, तो 400 किलो वोल्ट ए का ऑप्शन हो गया, करेक्ट है। बी क्या होगा, shunt reactor for compensating Ferranti effect, इसको हम दो मेथड से आपको बताए हुए हैं ना, हम डायरेक्ट ही यहां पे लिखने वाले हैं। तो शंट रिएक्टर एक्स एल का वैल्यू कितना था, B divided by 1 minus A, B divided by 1 minus A. तो बी का वैल्यू कितना था यहां पे, बी का वैल्यू इस क्वेश्चन में कितना था, 100 एंगल 90 डिग्री, करेक्ट है। तो 100 angle 90 degree divided by 1 minus A का वैल्यू कितना है, 0.5, 0.5, तो ये मतलब 200 ही आ जाएगा ना। अरे वाह, ये भी बी ऑप्शन भी सही हो गया, बी ऑप्शन भी सही हो गया। और V R at no load क्या दिया हुआ है, 266.6, जब वो आ गया तो ये थोड़ी ना आएगा, चार्जिंग करंट आपको यहाँ पे देखना है, चार्जिंग करंट। तो आप देख चुके हैं चार्जिंग करंट हम लोग कैसे निकालते हैं, I R equal to zero करो, I S जो आएगा वो चार्जिंग करंट आ जाएगा, ठीक है। तो ये हम देख बता चुके हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा डिटेल में अभी बताने की जरूरत नहीं है। तो I S अगर हम लोग देखें तो ये क्या है, सी इंटू वी आर. तो C into V R, C मतलब कितना है हमारे पास, सी इज इक्वल टू कितना था क्वेश्चन में, सी का वैल्यू है zero point two five into ten to the power minus six, zero point two five into ten to the power minus six into V R, V R per phase. V R यहां पे कितना था, वी आर हमारे पास कितना आया है, V R charging current is V S by A करना पड़ेगा, V R is equal to V S by A, simple सी बात है, है ना। तो इसका मतलब ये कितना रहना चाहिए, 0.2। ये समझ में आया ना आपको, वी एस बाय ए हम लोग क्यों कर रहे हैं कि वी आर नो लोड पे कितना होगा, वी एस बाय ए ही तो होगा ना। और ये आप निकाल भी चुके हो, 400 आया था ना शायद ये, हाँ 400 किलो वोल्ट आया था। तो 0.25 into V R by root three हम लोग को करना है, ठीक है। We are by root three करना है, into ten to the power minus six भी है, into ten to the power three है, है ना, ऐसा है करके। तो इसको हमको सॉल्व करना है, इसको हम सॉल्व करके आपको एक सेकेंड में बता रहे हैं, आप टेंशन मत लीजिए। और point two five into speed आपको अगर ज़्यादा लगे तो स्लो कर लेना, स्लो लगे तो ज़्यादा कर लेना। ये तो कुछ fifty seven point seven into ten to the power minus three के फॉर्म में आ रहा है ना, तो ये भी इसका मतलब ये सही नहीं है, ठीक है। स्टेप यही रहेगा, स्टेप यही रहेगा, अदरवाइज अगर आपको लगे तो ये खुद से भी करके देखना, कैलकुलेशन भी इधर उधर हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और देखो, अच्छा एक बात बताओ, ये जो वी एस क्वेश्चन में दिया हुआ था या वी आर क्वेश्चन में दिया हुआ था, हमको लगता है वी एस दिया हुआ था, है ना। तो खैर ऐसे हम लोग कर लेंगे, वी एस ही दिया हुआ था ना, हाँ वी एस ही दिया हुआ था, तो ऐसे ही हम लोग कर लेंगे, है ना। समझ में आ रहा है ये सब चीज़, थोड़ा स्पीड ज़्यादा हो रहा है शायद, मे भी मे भी नहीं भी ज़्यादा हो रहा होगा। अब यहाँ पे देखो, अब थोड़ा सा क्वेश्चन के लेवल को आगे करते हैं, अच्छा करते हैं, है ना। वो देखिए अब क्वेश्चन नेक्स्ट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है क्वेश्चन हमारे पास, एक मिनट इसको तो हटाते ही हैं। अब हमारे पास ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या है, जनरलाइज सर्किट कांस्टेंट ये दिया हुआ है, 220 kilo volt rated voltage, medium transmission line है। अच्छा पिछले केस में जो एक केस में चार्जिंग करंट हम निकाले हैं, देखना क्वेश्चन, उसमें 20 किलोमीटर था, है ना। तो 20 किलोमीटर से आपको ये तो आप जानते हो ना, 20 किलोमीटर तो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन जैसा बिहेव करता है, तो हम उसको जो है ना उसमें हम चार्जिंग करंट कैसे निकाले फिर, शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में तो कैपेसिटर रहता ही नहीं है, इग्नोर ही कर देते हैं हम लोग। तो नोटिस करो उसमें फ्रीक्वेंसी नहीं दिया हुआ था, है ना, 20 किलोमीटर ही था बस, है ना, उसमें फ्रीक्वेंसी नहीं दिया हुआ था, जिसमें आप देखना ना चार्जिंग करंट वाला कहाँ गया क्वेश्चन, और चार्जिंग करंट वाला देखो ना, तो ये इस क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम, हम इस क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, इस क्वेश्चन की बात करें, इसमें देखो 20 किलोमीटर था, इसमें फ्रीक्वेंसी नहीं दिया हुआ था, है ना, तो फ्रीक्वेंसी कुछ ऐसा हो सकता है मे बी कि वो, अ, मीडियम ट्रांसमिशन लाइन हो, करेक्ट है। तो अब यहाँ पे देखिए, अब हम लोगों को ये क्वेश्चन करना है, ये क्वेश्चन अच्छा है। इस क्वेश्चन में क्या है कि A B C D constant, चलो एक काम करते हैं, करते हैं, इसका जो है ना स्क्रीनशॉट लेके ऐसे बनाते हैं, ऐसा है ये, ये क्वेश्चन है। इसमें ए इक्वल टू डी दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, सब दिया हुआ है, है ना। If the load at the receiving end is 50 megawatt at 220 kilovolt with a power factor of 0.9 lagging, then the magnitude of line to line sending end voltage. कुछ नहीं है, ए बी सी डी आपको दिया हुआ है, तो इसका मतलब आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, V S is equal to A V R plus B I R. आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, V S is equal to A V R plus B I R, है ना। अब आप देखो कि वी आर तो चलो दिया हुआ है, वी आर तो दिया हुआ है, टू ट्वेंटी किलो वोल्ट दिया हुआ है, है ना। आई आर तो नहीं दिया हुआ है ना क्वेश्चन में, ए बी भी दिया हुआ है, ए बी भी दिया हुआ है ना, आई आर तो नहीं दिया हुआ ना क्वेश्चन में। तो अब आई आर तो आपको पता करना होगा, तो अब आई आर आप कैसे करेंगे पता, तो इससे करेंगे, करेंगे पता, है ना। तो 50 मेगावाट का लोड है, तो 50 into ten to the power six is equal to root three into V L into I L, है कि नहीं। तो 220 into ten to the power three into I L, है कि नहीं, into cos theta is 0.9। Power का फॉर्मूला तो यही होता है ना थ्री फेज में। तो इसका मतलब आई आर इक्वल टू कितना रहेगा, I R is equal to five into ten to the power minus six divided by root three into two twenty into ten to the power three, नहीं माइनस सिक्स नहीं है, प्लस सिक्स है, ठीक है, इंटू जीरो पॉइंट नाइन। तो ये यहाँ से आई आर आ जाएगा, ठीक है। तो आई आर का वैल्यू हम आपको पता बता रहे हैं एक मिनट में। 50 डिवाइडेड बाय कितना है, 220 डिवाइडेड बाय पॉइंट नाइन, एक सेकेंड, 50 खैर छोड़ो, ये कर लेना आप लोग, इसमें फालतू में टाइम जा रहा है। तो ये क्वेश्चन मतलब आई आर यहाँ से निकल जाएगा। अब आई आर निकल जाएगा तो जब यहाँ पे आई आर का ये मैग्नीट्यूड निकला ना, तो आई आर एक्चुअली में कैसा होगा, जो आई आर का ये मैग्नीट्यूड निकला है ना, आई आर का जो मैग्नीट्यूड निकला, उसके बाद यहाँ पे पावर फैक्टर 0.9 से लैग है ना, तो आई आर का यहाँ से मैग्नीट्यूड आप पता कर सकते हैं, ठीक है। तो माइनस कॉस इनवर्स 0.9 करके हम लोग यहाँ पे एंगल कर लेंगे, तो आई आर भी हमको पता चल गया है कि नहीं। अब देखो V S is equal to A V R, तो ए कितना दिया हुआ है, A is equal to 0.936, 0.936 angle 0.98 degree, A into V R कितना दिया हुआ है, V R is 220 kilo volt, लेकिन ये थ्री फेज का है ना, तो पर फेज बेसिस पे हम लोग को देखना है, तो ये कितना है 220 बाय रूट थ्री किलो वोल्ट में है ना, किलो वोल्ट में, तो into ten to the power three हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ए वी आर तो आ गया, plus B into I R, तो बी का वैल्यू कितना दिया, 142 एंगल 76.4 डिग्री, डिग्री, तो B is 142 angle 76.4 degree into I R क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो आई आर हम लोग यहां से तो निकाल ही चुके हैं, ठीक है। तो आई आर यहां पे कितना हो जाएगा, मॉड आई आर जो भी आप बता मतलब पता करोगे वो माइनस कॉस इनवर्स 0.9। तो यहां से जो वोल्टेज आएगा ना, यहां से जो वोल्टेज आएगा वो पर फेज वोल्टेज आएगा, है कि नहीं। यहां से जो वोल्टेज आएगा, ये सब देख रहे हैं ना, 220 बाई रूट थ्री कर रहे हैं तो पर फेज वोल्टेज आएगा। तो अगर लाइन वोल्टेज आपको निकालना है तो रूट थ्री टाइम्स कर देंगे। अब यहां पे देखो इस क्वेश्चन में ये नहीं बोल रहा है कि स्टार कनेक्टेड है या डेल्टा कनेक्टेड है, तो हम जैसा कि पहले आपको हम बता चुके हैं कि बाय डिफॉल्ट जो आपको अगर कंसीडर करना होगा तो आप क्या कंसीडर करेंगे, आप कंसीडर करेंगे स्टार कनेक्शन, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया, सिंपल सा ही क्वेश्चन होता है, बहुत इजी क्वेश्चन है ये सब, है ना। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है ये सब। द ए बी सी डी, पिछले क्वेश्चन का जो आंसर है वो करीब 230.78 किलो वोल्ट है, चेक करना तुम लोग, आंसर बताना तुम लोग, है ना, पढ़ते लिखते नहीं हो आप लोग। देखो अब इस क्वेश्चन में क्या है, the A B C D constant of a 220 kilo volt line are A equal to D equal to 0.94 angle 1 degree. Actually देखो ये जो अल्फा है ना, आप कहीं पे भी देखना बहुत कम रहता है, ए का जो मैग्नीट्यूड और एंगल रहता है अल्फा, तो वो कम ही रहता है, है ना, प्रैक्टिकली हम बता रहे हैं। B is 130 angle 73 degree and C is 0.01.001 angle 90 degree. If the sending end voltage of the line for a given load delivered at nominal voltage is 240 volt, sending end voltage कितना है 240 volt किलो वोल्ट, ठीक है।
Then the voltage regulation of the line, then the voltage regulation of the line. Voltage regulation क्या होगा हम आपको बहुत अच्छे से बता चुके हैं। Voltage regulation is V S by A minus V R divided by V R, और इन सबको मैग्नीट्यूड में लेना है, इन सबको मैग्नीट्यूड में लेना है, है ना, याद रखना ये चीज। अब देखो इसमें वैल्यू पुट करेंगे हम लोग, तो वी एस का क्या है, वी एस क्या है हमारे पास, वी एस कितना बोल रहा है, 240 किलो वोल्ट, ठीक है। तो 240 बाई, अ, ए कितना क्वेश्चन में बोल रहा है, ए कहाँ गया, 0.94, 0.94, और मैग्नीट्यूड लेना है तो एंगल का सवाल ही नहीं उठता। माइनस वी आर कितना दिया हुआ है, अ, वी आर कितना दिया हुआ है, 240 किलो, मतलब 220 किलो वोल्ट, 220 किलो वोल्ट है ना। वी एस ये है 220, 240 किलो वोल्ट, इसका मतलब वी आर यहाँ पे क्या होना चाहिए, लोड वोल्टेज ही होना चाहिए। और ऐसे भी अगर कुछ ना मेंशन करे तो ये वोल्टेज है तो टर्मिनल वोल्टेज ही है, मतलब रिसीविंग एंड वोल्टेज ही होना चाहिए, याद रखना ये चीज। डिवाइडेड बाय वी आर का मैग्नीट्यूड है ना, इनटू अगर 100% कर लें तो परसेंटेज में आ जाएगा। तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 16 पॉइंट कुछ परसेंट आ जाएगा। आप देख मे बी 16% ना भी आए तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो ये यहाँ पे हमारे पास परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन आ जाएगा। आ रहा है ये कैलकुलेशन सब आपको करना चाहिए, जानबूझ के भी हम छोड़ रहे हैं कि अगर आप कैलकुलेशन भी करेंगे तो एक बार नज़र तो इधर भी जाएगा ना, तो आपको समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे तरीके से, है ना। एक तरीका होना चाहिए पढ़ने का। तो ठीक है, इतना समझ में आ रहा है आप लोगों को। तो वोल्टेज रेगुलेशन ऐसा है। चलो इस क्वेश्चन में तो वोल्टेज रेगुलेशन यही सिंपल था। अगर सपोज करो हमारे पास लोड भी दे देता है कि नहीं, हमारे पास लोड भी दे देता, हम लोग से ऐसे पूछता कि हमारे पास सपोज करो कुछ 50 मेगावाट का लोड है एट 0.8 पावर फैक्टर लैग, है ना, और उसके बाद और भी कुछ और, अ, 20 किलो वोल्ट पे, 20 किलो वोल्ट पे। तो अब आपसे पूछेगा कि वोल्टेज रेगुलेशन क्या होगा। तो आपको ये पता है, ये चीज़ हम लोग देख चुके हैं कि V S minus V R is equal to क्या था, I R into R cos phi plus X sine phi. इस टाइप से भी हम लोग कर सकते थे अगर मान लो क्वेश्चन ऐसा होता तो, है कि नहीं। तो बहुत चांस है कि क्वेश्चन इस टाइप का भी आ सकता है, ठीक है। तो I R हम लोग कैसे निकालेंगे, I R हम लोग कैसे निकालेंगे, तो power divided by root three into V into cos theta, ऐसे I R आ जाएगा। आर लाइन का दिया रहेगा, एक्स लाइन का दिया रहेगा, पावर फैक्टर पे तो जो ऑपरेट कर रहा है वो दिया हुआ ही है, पुट करेंगे तो V S minus V R आ जाएगा, है कि नहीं। तो वोल्टेज रेगुलेशन इस तरी-, तरीके से भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। समझ रहे हैं आप मेरी बात, है ना। तो सिंपल ही होता है ये सब चीज़, बहुत टफ नहीं है। पावर सिस्टम ही सिंपल होता है, पावर सिस्टम बिल्कुल भी टफ नहीं, बस आपको समझ में आना चाहिए, है ना। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है, नेक्स्ट में ये क्वेश्चन है, the extra high voltage transmission line of length 300 kilometre can be approximated by lossless line having propagation constant beta equal to point zero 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 point zero zero one two seven radian per kilometre. Beta क्या है, point zero zero one two seven, one two seven radian per kilometre. तो हम लोगों से क्या पूछ रहा है इसमें, then the percentage ratio of line length to wavelength is, line length to wavelength is, देखो 2 pi by lambda into L होता था बीटा, बताए हुए हम ये, ठीक है, इक्वल टू कितना है zero point zero zero one two seven, और पर किलोमीटर है ना, तो इनटू हम लोग क्या करना पड़ेगा, इनटू हम लोगों को 300 किलोमीटर से 300 किलोमीटर ही है ना, 300 किलोमीटर ही है ना, 300 किलोमीटर करेक्ट है, इससे हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये टोटल बीटा आ गया हमारे पास, है कि नहीं। तो line length to, to wavelength L by lambda अगर हम लोग देखें तो zero point zero zero one two seven into three hundred divided by यहाँ पे कितना होना चाहिए 2 पाई, तो इसको हम लोग को सॉल्व करना है, है कि नहीं। परसेंटेज पूछ रहा है तो इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड हम लोग कर लेंगे, तो इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं ना। तो चलो सॉल्व करके हम आपको बताते ही हैं, आप भी बोलोगे कि सारे का आप मेरे से ही सॉल्व करवा रहे हो। Into three hundred divided by six point zero six percent आ जाएगा, है ना, six point zero six percent आ जाएगा, करेक्ट है, six point zero six percent, six point, बस डी ऑप्शन आ गया है ना। तो ये भी क्वेश्चन हो गया। बाकी सर्ज इंपिडेंस लोडिंग सब पे है, तो सर्ज इंपिडेंस लोडिंग हम लोग जो ट्रेवलिंग वेव पढ़ेंगे ना, तो उस टाइम पे हम आपको सर्ज इंपिडेंस लोडिंग अच्छे से बताएंगे, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन मेरे तरफ से, अब कुछ क्वेश्चन मेरे तरफ से आप लोगों के लिए, ठीक है, कुछ क्वेश्चन मेरे तरफ से आप लोगों के लिए। देखो क्या है, एक क्वेश्चन देखिए, ये सब क्वेश्चन करना, ये सब क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, बढ़िया से करना। A B C D constant of a three phase 220 kilo volt line, 220 kilo volt line है, A equal to D equal to 0.94 angle 1.6 degree, A equal to D equal to 0.94 angle 1.6 degree, B is equal to 150 angle 78 degree, 150 angle 78 degree and C is equal to 0.0002, इतना कम है, C तो इतना कम था तो दिया ही क्यों, ठीक है। If the load at the receiving end is, load at the receiving end is, load at the receiving end is, load at the receiving end is कितना दिया हुआ है, load at the receiving end is 50 megawatt, at 50 megawatt at 0.9 power factor lag, 50 megawatt at 0.9 power factor lag, sending end voltage is, sending end VS यहाँ पे क्या होगा, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। वीएस यहाँ पे क्या होगा, तो ये तो जो अभी किए हैं उसी टाइप का क्वेश्चन है, है कि नहीं। ये क्वेश्चन तुम लोग को करना है, एच डब्ल्यू हम दे रहे हैं, है ना, ये हम नहीं बताएंगे, इस एग्जैक्टली ऐसा ही तो बताएं हम। ए बी सी डी दिया हुआ है, है ना, लोड दिया हुआ है, तो वहां से I R हम लोग पता कर लेंगे। I R पता करने के लिए आप प्रूव करना, हम आप लोगों को ये क्वेश्चन है ना, ये आप लोगों से क्वेश्चन करवाने के लिए ये कितना आना, आना चाहिए, इसको हम लोग, ठीक है, आंसर हम बता दे रहे हैं 232.7 आ जाएगा किलो वोल्ट, है ना, ये 232.7 किलो वोल्ट आंसर आ जाएगा, है ना। तो इसको आप लोग करके देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा प्रैक्टिस कर लोगे तो अच्छा ही रहेगा। एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और भी देखिए आप, देखना ये क्वेश्चन। क्वेश्चन है the series reactance, series reactance, series reactance is equal to zero point zero zero, zero point zero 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 five two P U, ठीक है, एंड शंट सस्केप्टेंस, शंट सस, पता नहीं इसको क्या प्रोनाउंस करते हैं, shunt susceptance is point zero zero, point zero zero one four P U पर किलोमीटर दिया हुआ है, दोनों पर किलोमीटर में, है ना। 50 हर्ट्ज पे है, 50 हर्ट्ज पे है। सस्केप्टेंस मतलब पता है क्या होता है, one by X C, purely अगर कैपेसिटिव है तो one by X C, purely inductive है तो one by X L, correct है। ये होता है सस्केप्टेंस, नेटवर्क में आप लोग पढ़े होंगे शायद, ठीक है। तो ये आ गया। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है ऐसा, the approximate, approximate wavelength of the line is, the approximate, ये क्वेश्चन देखना अच्छा क्वेश्चन है, approximate wavelength of the line is, wavelength of the line is, approximate wavelength of the line is. देखिए अब हम आपको बता रहे हैं ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए आप, अगर आपको बीटा आ गया, ठीक है, अगर हम लोग बीटा निकाल लिए, क्या होता है टू पाई बाय लेमडा, तो अगर बीटा हमारे पास आ गया तो लेमडा भी आ जाएगा, टू पाई बाय बीटा हो जाएगा, है कि नहीं। तो अब देखिए बीटा हम आपको क्या बताए थे, beta is equal to omega L one, मतलब L one into C one था, इंडक्टेंस पर यूनिट लेंथ, और ऐसे करके था, करेक्ट है। तो अब अगर आप यहां पे देखिए, अब यहां पे देखो, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ओमेगा आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, Omega omega L one into one by omega C one, ऐसे भी लिख सकते हैं आप, है ना। तो अब जरा सा नोटिस करना एक चीज, अब जरा सा नोटिस करिए कि ये पर यूनिट में दिया हुआ है, तो ओमेगा एल जो है one, omega L one per unit में कितना दिया हुआ है, zero point zero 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 five two per unit, है ना। तो इस समय तो एक्चुअल वैल्यू ही रहना चाहिए ना, ये सब तो एक्चुअल वैल्यू ही रहना चाहिए। बीटा आपको निकालना तो बीटा पर यूनिट में क्या होगा, ये तो एक्चुअल वैल्यू ही रहेगा, है ना। तो ओमेगा एल वन अगर आप देखेंगे, ओमेगा एल वन एक्चुअल में, तो ओमेगा एल वन एक्चुअल में कितना होना चाहिए, तो zero point zero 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 five two P U into Z base, है कि नहीं, into Z base. Similarly omega C one question में दिया हुआ है ना, देखो जैसे ऐसा है, ऐसा है one by one by omega C one दिया हुआ है ना, सस्केप्टेंस मतलब one by X C, X C is one by omega C one, है ना। ये कितना दिया हुआ है, ये कितना पी यू दिया हुआ है, point zero zero one four P U, point zero zero one four P U दिया हुआ है ना। तो अगर हम लोग को इसका one by omega C one, मतलब ये कहने का मतलब क्या है, ये ओमेगा सी वन ही है, है कि नहीं। तो अब omega C one P U देखें हम लोग, तो ओमेगा सी वन अगर एक्चुअल में देखें वो तो पी यू में आ गया ना, वो तो पी यू में आ गया। अब अगर हम लोग एक्चुअल में देखें तो point zero zero one four into Y base हम लोग कर सकते हैं ना, क्योंकि ये एडमिटेंस है ना, susceptance is admittance in case of pure purely capacitive और प्योरली इंडक्टिव लोड, है ना। तो इतना आपको समझ में आ गया। तो अब अगर आप यहाँ पे देखिएगा, अब अगर आप यहाँ पे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, point zero zero one four into one by Z base, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि बीटा इज इक्वल टू हम लोग क्या लिख सकते हैं, omega under root omega L one is equal to omega L one actual यहाँ पे कितना हो गया, point zero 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 five two into Z base into omega C one actual यहाँ पे कितना हो गया, point zero zero one four into one by Z base, है ना। ये तो आ ही गया, बीटा इक्वल टू यहां से आ ही गया। तो अब अगर हम लोग यहां पे देखें तो बीटा इक्वल टू अगर आप यहां पे देखें, अच्छा एक चीज हम लोग कर सकते हैं ना, एक चीज हम यहां पे कर सकते हैं, एक चीज जो यहां पे मिस्टेक हुआ है, एक चीज यहां पे मिस्टेक हुआ है, one by one by omega C one हो जाता ना यहाँ पे, है ना। एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पे क्या मिस्टेक हुआ वो हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे ऐसा हो जाएगा, ये मिस्टेक हो गया, ठीक है। ये ओमेगा इंटू ओमेगा है ना, तो आप एक काम करो, इसको आप ओमेगा सी वन कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, है ना। ओमेगा तो बाहर आ जाएगा, मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं, क्लियर हो गया सब कुछ अब। तो अब यहाँ पे देखें तो बीटा इक्वल टू यहाँ पे कितना रहेगा, Z B Z B cancel, Z B Z B cancel. तो बीटा अगर यहाँ पे देखें तो point zero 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 five two into point zero zero one four आ जाएगा, है कि नहीं। तो यहाँ से बीटा आ जाएगा, बीटा का कुछ ना कुछ तो वैल्यू आ ही जाएगा यहाँ से। तो यहाँ पे बीटा आ गया, और जब बीटा आ गया तो वेवलेंथ आप कैसे निकाल सकते हैं, टू पाई बाय बीटा करके यहाँ से वेवलेंथ आ जाएगा, है ना। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन अच्छा है, इस सब टाइप पे क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। ये सिंपल ही क्वेश्चन है, बस आपको याद रखना है सारा फॉर्मूला, है ना। तो उम्मीद है कि आपको इतना ये सब चीज़ समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। और आगे हम लोग और भी पढ़ेंगे, जैसे वोल्टेज कंट्रोल है, पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट है, तो उस सबको बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा करना है, जहाँ पे क्वेश्चन दिखे वहीं पे करो, है कि नहीं। क्वेश्चन जितना ज़्यादा करोगे उतना ही परफेक्शन आएगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो चलो आ, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.